इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड में आई हुई वैकेंसी के बारे में, जहां पे दोस्तों आप फ्रेशर्स जो है अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों जो वैकेंसीज आई हुई हैं इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनिंग के लिए है, जहाँ पे दोस्तों इनिशियली जो आपको ट्रेनिंग रखा जाएगा, इसके बाद जो है परमानेंट कर जाएगा। अगली पोस्ट हमारे पास टेक्नीशियन और जूनियर असिस्टेंट के लिए है, जहाँ पे दोस्तों अगर आप टोटल नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करेंगे तो 32 यहाँ पे वैकेंसीज रखी गई हैं। इंजीनियरिंग असिस्टेंट की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे जो है नब्बे हज़ार मतलब चौबीस हज़ार से लेकर पाँच सौ से लेकर पाँच सौ और नब्बे हज़ार तक जो है यहाँ पे ग्रेड पे रखा गया है। टेक्नीशियन की बात करेंगे दोस्तों तो यहाँ पे जो है देख सकते हैं इक्कीस हज़ार से लेके इक्कीस हज़ार पाँच सौ लेके बयासी हज़ार तक जो है ग्रेड पे रखा गया है। नंबर ऑफ़ वैकेंसीज दोस्तों यहाँ पे आईटीआई वाले कैंडिडेट के लिए पंद्रह है, इलेक्ट्रिकल के लिए दो पोस्ट यहाँ पे रखी गई है। इसके बाद जूनियर असिस्टेंट के लिए है, जहाँ पे दोस्तों बीकॉम वाले कैंडिडेट जो एलिजिबल हैं, तीन पोस्ट है। इसका जॉब लोकेशन दोस्तों आपका हैदराबाद में है और मोस्टली ये जॉब है दोस्तों हैदराबाद या फिर तेलंगाना के जो स्टूडेंट हैं वही अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जब आप इसका फॉर्म फिलअप करते हो तो वहाँ पे जो है तेलंगाना का जो है एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज नंबर पूछता है, जो आपको फिलअप करना पड़ेगा। एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज नंबर कैसे आपको अप्लाई करना है उसके लिए वीडियो यूट्यूब में बहुत सारे वीडियोस अपलोड है, उनको एक बार देख लेंगे। अब दोस्तों मैं यहाँ पे बता दूँ कि 28 साल जो है एज लिमिट रखी गई है, बाकी जो रिलैक्सेशन होता है वो आपको यहाँ पे दिया जाएगा। एजुकेशन क्वालिफिकेशन में बात की है दोस्तों तो यहाँ पे जो है सिक्सटी परसेंटेज जो है हर एक पोस्ट के लिए रखा गया है और यहाँ पे जो है O B C S C S T के लिए जो है पचास परसेंट का मार्क्स जो है आपको रखा गया है। जो कैंडिडेट फाइनल में है वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जब इसका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा दोस्तों तो आपको जो है डॉक्यूमेंट पेश करने पड़ेंगे। अब यहाँ पे दोस्तों जैसे कि मैंने बताया आप लोगों को जो है तेलंगाना एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज जो है होना ज़रूरी है, तभी जो आप अप्लाई कर सकते हैं। इसको जो है आप अप्लाई करने के लिए तेलंगाना स्टेट बोर्ड में जाएंगे, वहाँ पे जो है अपने आप को रजिस्ट्रेशन करेंगे तो आपका जो है एक रजिस्ट्रेशन नंबर जनरेट होगा, वही रजिस्ट्रेशन नंबर दोस्तों आपको यहाँ पे डालना है। यहाँ पे सिलेक्शन की बात करें दोस्तों तो यहाँ पे जो सिलेक्शन है पार्ट वन और पार्ट टू में जो है पेपर रहने वाले हैं, जहाँ पे दोस्तों पार्ट वन में जो है पचास मार्क्स के आपके नॉन टेक के क्वेश्चंस पूछेंगे, जिसमें दोस्तों आपके न्यूमेरिकल, रीजनिंग, डाटा इंटरप्रिटेशन और जनरल नॉलेज के क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे। पार्ट टू में दोस्तों आपके टेक्निकल से हंड्रेड क्वेश्चन जो है पूछे जाएंगे। Minimum percentage criteria thirty five percentage in both part रखा गया है, separately S C S T O B C के लिए जो है तीस परसेंट यहाँ पे रखा गया है। बाकी दोस्तों सैलरी तो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। इनिशियली जो है ई ए टी वाली जो पोस्ट है इंजीनियरिंग असिस्टेंट ट्रेनिंग वाली, उसमें जो है आपको इनिशियली चौबीस हज़ार पर मंथ जो है एज ए स्टाइपेंड मिलेगा। जैसे ही दोस्तों आपकी ट्रेनिंग कंप्लीट होती है तो आपको जो है यहाँ पे रेगुलर में कर दिया जाएगा। इसके साथ आपको बहुत सारी सुविधाएं भी दी जाएगी। दो सौ रुपये प्लस अठारह परसेंट जी एस टी जो है इसका एप्लीकेशन फ़ी है। फॉर्म को आप ऑनलाइन फिलअप कर सकते हो, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। फॉर्म को अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको पेमेंट जो है ऑनलाइन करना पड़ेगा। इसका ये लिंक है, इस लिंक में सबसे पहले आपको स्टेट बैंक कलेक्ट आना पड़ेगा। इसके बाद जो है State select for the institution में ऑल इंडिया सेलेक्ट करना पड़ेगा। पब्लिक सेक्टर यूनिट में भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड सेलेक्ट करेगा और सेलेक्ट पेमेंट कैटेगरी में जो है नॉन एग्जीक्यूटिव Recruitment को जो है आपको सेलेक्ट करना है, तब जो है आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हो। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन थी जो आप लोग को देनी थी। तो यहाँ से हम वीडियो को एंड करते हैं। बाकी अगर आप फ्रेशर्स हैं और भी वैकेंसीज़ की तैयारी कर रहे हैं या फिर दो जॉब ढूंढ रहे हैं तो ये चैनल जो है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। तो डेली जो है चैनल विजिट कीजिए, ढेर सारी वैकेंसीज़ के अपडेट जो यहाँ पे मिलते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।